हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके यूट्यूब चैनल Self Help में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे एक महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में जो हर कंपटीशन में आता है कि कोई भी संख्या दे देते हैं, उसकी घात कितनी भी दी हुई हो, उसका हम इकाई का अंक कैसे ज्ञात करते हैं। जैसे टॉपिक भी लिखा हुआ अपना, इकाई का अंक ज्ञात करना। जैसे कि मैं यहाँ संख्या लिखता हूँ, ये आपके पास 26 है, इसकी घात मैंने जैसे 4 लिखी, तो अब इसमें इकाई का अंक क्या होता है, घात 4, इसका मतलब हम इसको क्या लिखते हैं, 4 बार लिख देते हैं। ठीक है, अब इकाई का अंक ही ज्ञात करना, हमें कुछ और ज्ञात नहीं करना है। इनको हम गुणा करते हैं, इकाई को इकाई से ही गुणा करेंगे, ये 36, ठीक है दोस्तों, ये 3 छोड़ देते हैं क्योंकि इकाई की बात कर रहे हैं, और इसको गुणा करते हैं, फिर अपने पास फिर इसको छोड़ देते हैं, फिर इससे गुणा करते हैं, ये 36, और इसको छोड़ देते हैं। इस प्रकार इकाई का जो अंक है अपना 6 आ गया। ठीक है दोस्तों, अब जैसे कि मैं लिखता हूँ 210 की घात 215 लिखी मैंने, इसका मतलब है अपने पास 210 गुणा 210 गुणा 210 गुणा, इस प्रकार से 215 बार हम लिखते हैं इसको। अब इसमें हम किस प्रकार, ये तो छोटी थी इसलिए हमने इसे ज्ञात कर लिया, लेकिन इस प्रकार की संख्या आ जाती है तब हम किस प्रकार से इकाई का अंक ज्ञात करते हैं उसके बारे में सब। इसमें अलग-अलग प्रकार है, type 1, type 2, type 3, हम उसी की एक एक कर कर चर्चा करते हैं। अपना जो टाइप 1 है, टाइप फर्स्ट, इसमें आपका है अगर किसी संख्या, किसी संख्या में इकाई का अंक 0, 1, 5 और 6 हो और घात कितनी भी हो, इकाई का अंक वही होगा। ठीक है ना। अब जैसे कि हम बात करते हैं, अपने पास 4 अंक है, इकाई पे 0, 1, 5 और 6, इनमें से कोई भी, जैसे हम बात कर लेते हैं 120, 210 लिखा, इसकी घात 215 लिखी, ठीक है ना, ये अपन ने पहले लिखा था। अब इसको इस प्रकार से लिखा गया हमारे को, और 215 बार हमें क्या करना है, सिर्फ इस संख्या का इकाई का अंक देखना है। इकाई का अंक जो है आपका जीरो है, टाइप वन के अनुसार जीरो है। तो अब आप क्या करेंगे, घा घात चाहे कितनी भी हो, सम हो विषम हो, चाहे आपकी 215 की जगह दो सौ, दो हज़ार पंद्रह हो, आपको क्या लिखना है, इकाई का अंक क्या लिखेंगे, सीधा ही इकाई का अंक आपको जीरो ही लिखना है अगर यहाँ पर आपके पास जीरो आता है। उसी प्रकार हम दूसरी संख्या बात करते हैं, जैसे 121, ये 121, इसकी घात जैसे मैंने 2003 लिखी, ठीक है ना। अब अपने को इसमें भी यही देखना है कि अपना इकाई का अंक कितना है। इकाई का अंक कितना अपना आपका एक है। घात चाहे कितने भी हो, यहाँ पर हमेशा ये एक आया है, इसका मतलब इकाई का अंक आपको एक ही लिखना है। अपने जो अगली बात है पाँच पे बात करते हैं। अपने पास जैसे एक संख्या ले ली हमने पिचहत्तर, पिचहत्तर की घात जैसे मैंने लिखा 210, ठीक है दोस्तों। अब इसमें भी हमें केवल इकाई का अंक ही देखना है। क्या करना है, इकाई का अंक देखेंगे आप, इसका मतलब पिचहत्तर गुणा पिचहत्तर गुणा पिचहत्तर, ये 210 बार लिखेंगे। इतना हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, सीधा ही देख लेंगे। इकाई पे पाँच है, इसका मतलब इकाई का अंक क्या हो जाएगा, इकाई का अंक आपका पाँच होगा, ठीक है ना। एक बार और लेते हैं, जैसे 216 लिया, 216 की घात में 216 कर देते हैं। इसमें भी हमें यहाँ पर इकाई का अंक ही देखना है। क्या देखना है, इकाई का अंक जीरो एक पाँच छः में से इकाई का अंक जो है छः ही आएगा। अब हम एक सवाल की बात करते हैं। देखिए इसमें टाइप वन पर एक सवाल कर लेते हैं जिसमें हमें बड़ी संख्या दे रखी होगी, उसी के ऊपर हम चर्चा करते हैं। जैसे अपना सवाल जो है आपका, जैसे 216 की घात 216 गुणा 220 की घात 220 गुणा 225 की घात 225 और गुणा आपका 336 की घात 336। ठीक है दोस्तों, ये आपका सवाल है। अभी हमने टाइप वन पढ़ा है, उसके अनुसार हमें इनका जीरो वन फाइव और सिक्स, जीरो एक पाँच और छः अगर है, इसका इकाई का अंक क्या होगा आपका, छः हो जाएगा। घात कितनी भी हो सकती है, छः गुणा है, लिख दिया। इसका इकाई का अंक क्या हो जाएगा? जीरो है इकाई पे, इकाई पे आपका जीरो है, इसका मतलब जीरो हो जाएगा। फिर इकाई पे इसका पाँच है तो ये पाँच हो जाएगा। फिर इकाई पे आपका इसका छः है, यहाँ पर भी छः है अपना, तो यहाँ पे छः हो जाएगा। अब हम इन सभी संख्याओं को गुणा करते हैं, बीच में जीरो आया तो इकाई पे आपका क्या जाएगा? जीरो। तो इकाई का जो अंक होगा आपका, इकाई का अंक आपका जीरो आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं टाइप टू। इसमें किसी संख्या का इकाई का अंक अंक आपका चार और नौ हो, तब हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है। तब इकाई का अंक ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें देखिए हम चार की बात करते हैं। जैसे यहाँ लिखता हूँ मैं चार की घात एक, इसका मतलब इकाई पे आपका चार हो गया। चार की घात दो, इसका मतलब चार गुणा चार बराबर सोलह हो गया। फिर चार की घात तीन लिखता हूँ, चार गुणा चार गुणा चार यानी कि आपका चौंसठ हो गया। और फिर चार की घात चार लिखते हैं तो आपके पास चार गुणा चार गुणा चार बराबर आपके पास दो सौ छप्पन हो गया। और इसके बाद अगर चार की घात पाँच लिख देता हूँ मैं तो आपके पास वापस रिटर्न में क्या आएगा, आपका जो यहाँ पर जो बाकी संख्या जो भी आएगी यहाँ पे आपका इस प्रकार से इसको देखने पर एक पैटर्न आपको मालूम चल रहा है कि अगर चार की घात संख्या में इकाई के स्थान, किसी संख्या में इकाई के स्थान पर चार हो और उसकी घात आपकी विषम हो, तब इकाई का अंक जो है, इकाई का अंक आपका चार होगा। ये ये मैंने संख्या लिखी चार की घात एक चार, चार की घात दो सोलह, चार की घात तीन चौंसठ, चार की घात दो सौ छप्पन, और इधर आगे संख्या लिखेंगे तो आपका यहाँ पे भी चार आ जाएगा। ठीक है ना। इसको देखने पे एक पैटर्न अपने पास सामने निकल के आता है, किसी संख्या में इकाई के स्थान पर चार हो और कोई भी संख्या ले लेते हैं, ये जैसे चार चार है, और उसकी और उसकी घात क्या है, घात विषम हो, विषम तब इकाई का अंक चार होगा। और ये जैसे कि कोई भी संख्या जैसे 214 लिया और इसकी घात जैसे 215 है, तब हम इसका इकाई का अंक जो क्या लिखते हैं, इकाई का अंक आपका चार होगा। दूसरा पैटर्न इसमें ये देखिए आपका ये विषम सम संख्या है, ये घात जो है सम है। जब संख्या जैसे कि आपकी मैंने लिया दो सौ तीन सौ चौबीस, ठीक है ना, और इसकी घात सम संख्या ले ली मैंने 324 ही ले ली जैसे, तब यहाँ पर इकाई का जो अंक होगा आपका क्या आएगा, हमेशा आपका छः आए। देखिए यहाँ पर इकाई सम संख्या है घात तब छः है, सम संख्या है तब छः है, तो हमेशा ध्यान रखिए चार इकाई पे हो और घात सम हो तो इकाई का जो अंक है आपका छः होगा, ठीक है ना। इसको हम एक अलग तरीके से और करके देखते हैं, जैसे कोई भी संख्या हम लेते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः और चार, ठीक है ना। अब इसकी घात भी ले लेते हैं एक दो तीन चार पाँच छः और चार। देखने में संख्या बहुत बड़ी है, घात भी बहुत बड़ी है, ठीक है ना। लेकिन हमें क्या करना, सबसे पहले ये इकाई का अंक देखना है। क्या देखना है, इकाई का अंक कितना है, यहाँ पे चार है। इसकी घात कितनी है, सम संख्या है। इकाई पे अगर जीरो दो चार छः आठ है वो सम है, तो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, सम होगी, तब इकाई का अंक जो है आपका क्या होगा, वो छः होगा। अगर घात विषम है तो इकाई का अंक आपका चार होगा, ठीक है ना दोस्तों। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं जैसे नौ की, जिस नौ में भी एक पैटर्न, जैसे नौ की घात एक लिखा मैंने या नौ आया, नौ की घात दो लिखा मैंने, नौ गुणा नौ बराबर इक्यासी आया, और नौ की घात तीन लिखा मैंने, नौ गुणा नौ गुणा नौ आपके पास सात सौ उनतीस आया, और नौ की घात चार लिखा मैंने तो आपके पास नौ गुणा नौ गुणा नौ गुणा नौ बराबर आपके पास देखिए छः हज़ार पाँच सौ इकसठ आता है। इसके बाद आप पाँच, नौ की घात पाँच लिखते हैं तो आपका पैटर्न वापस चालू हो जाएगा। यहाँ पे भी एक चीज़ देखिए, यहाँ पर देखिए घात जब विषम है, घात अगर विषम है तब आपका इकाई का जो अंक है, घात क्या है, विषम, तब इकाई का अंक आपका नौ हो रहा है। ये देखिए यहाँ विषम है नौ है, यहाँ विषम है या नौ है। और अगर घात आपकी घात सम है तब इकाई का अंक आपका एक आएगा, चाहे संख्या आप कितनी भी बड़ी ले लेते हैं। जैसे मैं लेता एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये संख्या ले ली मैंने। अब इसमें देखिए सबसे और इसकी घात जैसे लगे दो हज़ार तीन मैंने लिख ली। हमें इसमें केवल इकाई का अंक देखना है, यहाँ पे नौ है और इसकी घात जो है क्या है, विषम है। घात विषम है तब इकाई का जो अंक है आपका, इकाई का अंक आपका हो जाएगा केवल नौ। ठीक है ना। अगर इसी संख्या की बात कर लें, इसकी घात अगर 2014 है, ये आपके पास क्या आ गई, सम आ गई। ठीक है ना दोस्तों। तो हमें इसका इकाई का अंक क्या करेगा, वो आपका इकाई का अंक है आपका एक आएगा। क्या आएगा दोस्तों, एक आएगा, क्योंकि यहाँ सम है, यहाँ पे पैटर्न में देखिए एक आएगा। ठीक है ना दोस्तों। इस प्रकार से हम इकाई का अंक बड़ी आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। ये एक सवाल है, यहाँ पर चार इकाई पे आपका चार अंक है, इसमें हमें इकाई का अंक ज्ञात करना। क्या ज्ञात करना, इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों। तो हम यहाँ पे पहले देखिए, यहाँ पे देखते हैं इकाई पे आपका चार है और घात आपकी सम संख्या है। घात कितनी है, सम संख्या है। जब सम संख्या होती है तो आपका क्या आएगा, छः आएगा। विषम है तो चार, सम है तो छः आएगा। फिर गुणा, यहाँ इकाई पे आपका नौ है और इसकी घात आपकी क्या है, विषम है। क्या है दोस्तों, विषम। और जब नौ में इकाई पे आपका विषम संख्या होती है तब आपका नौ ही आता है। कितना आता है, नौ। और जब चार इकाई पे है यहाँ पे और घात विषम है, कितनी है, विषम। चार की घात विषम है, इसका मतलब आपका क्या आएगा, यहाँ पर अपना विषम है इसलिए चार का घात अगर विषम है तो आपका इकाई का अंक चार होगा। और नौ इकाई पे है यहाँ पे और इसकी घात अगर सम है तो आपकी इकाई पे एक होगा। ठीक है ना दोस्तों। इस प्रकार से हमें इनको सबको गुणा करते हैं। नौ छक्के चौवन गुणा चार इंटू एक चार, ठीक है ना, हर इसको गुणा किया चार सौ सोलह, हासिल का एक, पाँच चौक बीस, एक इक्कीस। इस प्रकार से इकाई का जो अंक है आपका क्या आया, इकाई का अंक आपका छः है। ठीक है ना दोस्तों? आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे है तो फेसबुक पे फॉलो करें और इसका।